नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। बॉलीवुड एक्टर पंकज त्रिपाठी की फिल्म ओ my God 2 हाल ही में रिलीज हुई। फिल्म ने पहले दो दिन में 25 करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। इसी बीच एक इंटरव्यू में पंकज त्रिपाठी ने अपने और पेरेंट्स के कनेक्शन पर बात की। बिहार के गोपालगंज जिले के एक छोटे से गांव बरौली के रहने वाले पंकज ने कहा कि उनके पिता को उनके अचीवमेंट्स में कोई खास इंटरेस्ट नहीं है। उनके पिता ने आज तक कभी थिएटर में कोई फिल्म नहीं देखी। वहीं उनकी मां जब उन्हें स्क्रीन पर देखती है तो उनकी एक्टिंग नहीं बल्कि फिजिकल अपीयरेंस को नोटिस करती है। उन्हें लगता है कि पंकज ठीक से अपना ख्याल नहीं रख रहे, खा पी नहीं रहे हैं। एक इंटरव्यू में पंकज ने कहा, पिताजी अभी तक सिर्फ एक ही बार मुंबई आए हैं। वो हमारे पहले घर के गृह प्रवेश में आए थे। उन्हें बड़े घरों से कोई अटैचमेंट नहीं है। पिताजी को तो अभी तक यह भी नहीं पता कि मैं फिल्म इंडस्ट्री में क्या करता हूँ। उन्हें मेरे अचीवमेंट्स पर कोई खास गर्व भी नहीं है। यहाँ तक कि उन्हें ये भी नहीं पता कि मैं किस तरह की और कैसा सिनेमा करता हूँ। उन्होंने आज तक कभी किसी सिनेमा घर में कदम नहीं रखा है। अगर उन्हें कोई टीवी या कंप्यूटर पर मेरा काम दिखा देता है तो वो देख लेते हैं, जो हाल ही में मैंने अपने घर पर इंस्टॉल करवाया है। वहीं अपनी माँ के बारे में बात करते हुए पंकज ने कहा, मेरी माँ मुझे टीवी पर देखकर मुझे कॉल करती हैं, फिर वो मुझसे कहती हैं कि मैं बहुत दुबला हो गया हूँ, ठीक से खा पी नहीं रहा हूँ क्या। वो पूछती हैं कि मैं ठीक से सो रहा हूँ या नहीं। वो मेरी एक्टिंग पर फोकस नहीं करती। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।